नमस्कार दोस्तो मैं मानसी गुलाटी भारत समचार के सवी दर्शकों का स्वागत करती हूँ आज मैं आपको अच्छी नीन के लिए योगासन का अभिहास करना बताऊंगे लोग अक्सर इस समस्या से जूचते हैं बहुत ही कोशिच करते हैं लेकिन उनको नीन नहीं आती है और यदि आपको नीन आती है तो आप नीन में भी डिस्टर्ब रहते हैं तो चलिए सिंपल योगासन का भिहास करते हैं और आपकी अनित्रा की समस्या को पूरी तरह दूर करते हैं शुरू करेंगे किसी भी अराम दायक स्थिती में बैठ जाएंगे वचरासन में सुखासन में जिसमें आप कमपोटेबल रहें आखों को बंद कर लेंगे मन को शांत रखेंगे कमर सीधी रिलाक्स योर शोल्डर तीन लंबी गहरी सांसे लेंगे ओम का उचारण करेंगे ओम करेंगे ओम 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 चेहरे पे एक सुन्दर सी मुस्कान को रखेंगे हमारा मन पूरी तरह शांत हो गया है हाथ को रफ करेंगे आखों पर रखेंगे तीरे से चेहरे पे मसाज करेंगे और शुरू करेंगे मेरे साथ आज का सेशन तो चलिए सबसे पहले मैं आपको स्वाइप पोस करना बताऊंगी ये बहुत अच्छा होता है आपके नवल सिस्टम को स्टिमिलेट करता है तो चलिए करेंगे इस तरह से अपने हाथ को रखिए और यहाँ पर प्रेशर डालिए अभी धीरे से दस बार यहाँ पर मसाज करेंगे आखों को बंद कर लीजिए आपका पिनियल ग्लांड होता है यहाँ पर इससे वो एक्टिवेट होता है तो जिन लोगों को सोना नहीं आता उन लोगों को एक अच्छी नीद आ जाएगी एक बार और करेंगे एक बार करेंगे पिनियल ग्रेंड आपके मेलिटोनियन हार्मोन को कंट्रोल करती है तो इस आसन को तीन ब़र जरूर करें आपको इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा अब हम दूसरा आसन करेंगे जिसको हम बाल आसन बोलते हैं बालासन बहुत अच्छा आसन है, सबसे पहले आप वजरासन में बैठ जाएंगे और मैं चाहती हूँ यह आसन आप मेरे साथ ही करिए, वजरासन में बैठ जाएंगे कमर सीधी धीरे से हाथ को यहाँ पे रखिए, धीरे से अपने बाड़ी को आगे लेके चाहिए और अपने पोर हेड को नीचे लगाईए यकीन मानेंगे दोस्तों, मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है और मैं चाहूंगी आप भी इन आसन को रोज करिए एक बार और करेंगे अपने हाथ को यहाँ पे रखिए दीरे से एक्सील करते हुए नीचे जाईए अब ते पोर हेड को नीचे लगाईए इनहेल करते हुए उपर आईए और रिलाक्स तो चलिए अब हम करेंगे पून तितली आसन यह मुझे बहुत अच्छा आसन लगता है इस तरह से अपने पैरों को मिलाएं आखों को बन करिए मॉड़ी को उपर की चरब स्प्रेच करिए अच्छा कर आखों को करेंगे अच्छा करेंगे अब थीरे से इसी तरह नीचे आईए अब मैं आपको शवासन करना बताऊंगी शवासन बहुत अच्छा आसन है मैं इस आसन करते वक्त अक्सर सो जाती हूं लेकिन हम इस आसन में अपनी सांसों पे ध्यान करेंगे इससे आपका कॉंसेंट्रेशन बढ़ता है और अनुत्रा की समस्या भी दूर होती है तो इस आसन में हमारा मेन पोकस हमारी सांसों की तरफ ही होना चाहिए तो चलिए लेट जाएए हाथ को उपर की तरफ करिए आखों को बंद रखिए गहरी सांसे लीचिए बोडी को पूरी तरह से ढीला छोड़ दीजिए आपकी बोडी बहुत हलका मैसूस करेगी अगर आप एक मिनिट इस पॉस्चर में इस तरह से विश्राम करेंगे आपको अच्छी सी नींद आ जाएगी सिरफ अपनी सांसों पे ही ध्यान रखिए तो दोस्तों मैं आशा करती हूँ आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा होगा इसके साथ में खान पान पे भी ध्यान रखिए पांच बजे के बाद no oily food, no junk food, no sugar, no salt पानी बहुत पीजिए हर आदे घंटे के बाद आदा गिलास पानी पीजिए अपने आपको स्वस्त रखिए, निरोग रखिए मैं आपको फिर मिलूंगी, धन्यवाद